हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 1.3 का Question number 6। तो Question number 6 क्या कहता है? A certain freezing process requires that the room temperature be lowered from 40 degree centigrade at the rate of 5 degree centigrade every hour. तो यहाँ पे कह रहा है कि अगर हमें किसी रूम का फ्रीजिंग प्रोसेस करना है, यानी फ्रीज करना है किसी भी चीज़ को किसी रूम में, तो उसके लिए क्या रिक्वायर्ड है कि जो रूम का टेम्परेचर हो वो 40 डिग्री सेंटीग्रेड से कम होना चाहिए। तो यहाँ पे उस रूम का temperature 5 degree centigrade every hour के हिसाब से जो है घटाया जा रहा है। तो आगे कहता है what will be the room temperature 10 hours after the process begin. तो ये प्रोसेस जब से स्टार्ट किया गया है कि रूम का टेम्परेचर 40 डिग्री से घटाना है 5 डिग्री एवरी आवर के हिसाब से, तो 10 घंटे के बाद रूम का टेम्परेचर क्या होगा। तो यहाँ पे सॉल्यूशन देख लेते हैं। अभी फ़िलहाल में तो रूम का टेम्परेचर कितना है उसको हम बोलेंगे इनिशियल टेम्परेचर। तो जो इनिशियल टेम्परेचर है वो क्या है, temperature is equals to 40 degree centigrade. तो यहाँ पे ये 40 डिग्री सेंटीग्रेड है। अब यहाँ पे देखो change in temperature per hour, तो हर घंटे में टेम्परेचर कितना चेंज हो रहा है, 5 डिग्री सेंटीग्रेड। अब यहाँ पे ये देखो ये लोअर हो रहा है यानी घट रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये टेम्परेचर माइनस में लिखा जाएगा 5 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर बढ़ रहा होता तो प्लस में लिखते हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे, change in temperature after 10 hours, तो 10 घंटे के बाद टेम्परेचर कितना चेंज हो जाएगा। यहाँ पे देखो एक घंटे में माइनस फाइव डिग्री सेंटीग्रेड हट घट रहा है, तो 10 घंटे के बाद जो घट जाएगा वो हो जाएगा 5 डिग्री सेंटीग्रेड इंटू 10, यानी माइनस का 50 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर। तो ये तो टेम्परेचर चेंज हुआ, 10 घंटे में कितना चेंज हो जाएगा। अब रूम का टेम्परेचर होगा कितना, यहाँ पे देखो टेम्परेचर 10 आवर्स, तो 10 आवर्स में कितना रूम का टेम्परेचर हो जाएगा। देखो इनिशियल टेम्परेचर, इसमें हम इस चेंज वाले टेम्परेचर को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे देखो ये 40 डिग्री सेंटीग्रेड है, प्लस माइनस माइनस का 50 डिग्री सेंटीग्रेड, 50 में से 40 जाएगा, माइनस का 10 डिग्री सेंटीग्रेड बचेगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा। इसको हम इस तरह से भी देख सकते हैं कि 40 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर था और 5 डिग्री सेंटीग्रेड के हिसाब से ये कम हो रहा है हर एक घंटे में। तो पहले घंटे में ये कितना बचेगा, 35, एक घंटे बाद इतना बचा, दो घंटे के बाद 30 बचेगा, तीन घंटे के बाद 25, फिर 20, उसके बाद में 15, फिर टेन, उसके बाद फाइव, उसके बाद ज़ीरो, उसके बाद माइनस का फाइव, उसके बाद माइनस का टेन। तो यहाँ पे देखो ये पहला ओवर, सेकंड, यानी यहाँ पे पहला over, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, nine, ten. तो इस तरह से हम इसको वेरीफाई कर सकते हैं। क्वेश्चन समाप्त। वीडियो के रिगार्डिंग अगर कोई क्वेश्चन है या फिर कोई एरर है तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।